नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजय और आज हम लोग बात करने वाले आपके पूछे कुछ इंपॉर्टेंट सवालों के बारे में जो कि आपने पिछले sunday की वीडियो में पूछे थे, उन सब के बारे में बात करेंगे। और आज मुझे एक ऐसा मौका मिला है जिसमें कि जितने भी व्यूवर्स हैं उन सबको गिव अवे मिल सकता है। एक ऐसा एयर ड्रॉप, मतलब हर महीने में एक बार, दो बार, तीन बार हम कोशिश ये करेंगे कुछ ऐसे ऐसी टेक्निक आपके लिए लेकर आए जिसमें कि जो लोग तीन विनर होते हैं उनके साथ साथ कई सारे और भी लोग इस, इस उम्मीद से कमेंट करते हैं कि मुझे भी रिवॉर्ड हो सकता है, मिल जाए। तो ऐसी तरकीब ऐड करेंगे जिससे कि आपको रिवॉर्ड मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है, मतलब लगभग लगभग हैं। तो क्या है वो तरकीब, किस तरीके से वो एयर ड्रॉप को पाना है, किस तरीके से उसको क्लेम करना है, उसके बारे में बात करें। कोई भी ट्रिक नहीं है, बिल्कुल ईजी तरकीब है जिससे कि आप पा सकते हैं थर्टी डॉलर। तो आगे बात करते हैं इस वीडियो में और शुरुआत करते हैं सबसे पहले आपके सवालों का जवाब देना। तो स्टार्ट करते हैं आपके जो भी सवाल आप लोगों ने पूछे तो उनमें सबसे पहला जो सवाल है वो है सैफ का कहना है कि decentralise wallet, example Trust Wallet, MetaMask में मल्टीपल टाइम क्रिएट कर आ, करने का कोई आ, मुश्किल या परेशानी तो नहीं हो सकती है? बिल्कुल नहीं, आप जितना मर्जी उतना अपने वैलेट क्रिएट कीजिए, बस उसकी की संभाल के रखिए ताकि जो आपकी उसमें उस वैलेट में crypto है वो खो ना जाए। तो की बस संभाल के रखनी, बाकी मल्टीपल जितने ज़रूरत है उतने बना सकते हैं। उसके बाद K M P S group जी का कहना है कि sorry I don't want to know about your business but when you said you have uh, many business, do many business, my curiosity has been increased to know about business or take a session. Session take करने का भी तो ऐसा समय नहीं, अभी बहुत छोटा सा चैनल है हमारा, बहुत छोटे से हम हैं। बस आपको ऐसे ही बता देता हूँ, हमारा बिजनेस ट्रैवल एजेंसी का है, मेडिकल का है और ट्रेडिंग का है और एक दो और हैं जो आगे चल के आपको बताएंगे। और बस यही सिंपल छोटे छोटे बिजनेस हैं। नेक्स्ट सवाल है the agree cross gamer का कहना है कि आप binance से कॉइन को ख़रीदते हैं और अपने कॉइन को होल्ड करते जाके, यानी पार्क करते जाके ट्रस्ट वैलेट पर दस के आसपास आपके पास कॉइन है, तो क्या ट्रस्ट वैलेट कभी इसका चार्ज ले सकता है? बिल्कुल चार्ज नहीं लेगा, डिसेंट्रलाइज है अभी ऐसा नहीं, क्योंकि उस पर हम रखते हैं तो ट्रांसफ़र करते हैं, भेजते हैं, तो जो फीस जाती है वो ट्रस्ट वैलेट के पास जाती है, इसलिए ऐसा नहीं करने वाला। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मंजू शर्मा जी का, उनका कहना है your video is really motivated motivating. My question is that when crypt when will crypto reach three trillion market cap? Three trillion market cap कब टच करेगी? अभी तकरीबन एक ट्रिलियन के आसपास, अभी उससे कुछ ऊपर आई है और अभी ये टू ट्रिलियन सबसे पहला हमारा टारगेट हो सकता है, जो कि हो सकता है दिसंबर में टच करे और उसके बाद जब मार्केट पूरी तरीके से बुल रन को टच कर रहा होगा उस समय थ्री ट्रिलियन भी टच कर जाएगा और उससे ज़्यादा भी आगे जाएगा। नेक्स्ट सवाल है मोनिका शर्मा जी का, इनका कहना है कि सर आप मेरा सवाल क्यों नहीं लेते हो? आपका सवाल बिल्कुल ले लिया है। और आपका सवाल क्या है, क्या फ्यूचर ट्रेड पर टैक्स है और ये टैक्स कैसे कैलकुलेट करें और कैसे पे करें, please reply in next video. देखिए फ्यूचर ट्रेड पर अभी ऐसा कोई स्पेसिफिक टैक्स नहीं है, जो टैक्स ऑल ओवर crypto पर है बस उसी का ही हम लोग को देना होगा। और जिस तरीके से भी भरना है, जो कुछ भी करना है, वो नेक्स्ट ईयर जनवरी से हम लोग इसके बारे में डिटेल में बात करना स्टार्ट कर देंगे। अभी फ़िलहाल टैक्स के लिए कोई टेंशन नहीं, सिर्फ ट्रेड और प्रॉफिट, ट्रेड और प्रॉफिट, इस पर फोकस करिए। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है नदीम जी का कहना है कि हेलो सर, कैसे हो आप? थर्ड टाइम आप क्वेश्चन कर रहे हैं और आपका कहना है कि अगर हार्डवेयर वैलेट ख़राब हो जाता है, टूट जाता है, तो मैं अपने पासवर्ड के साथ दोबारा से कवर कर सकता हूँ। आप बहरीन से हैं, thank you so much Bahrain से। तो आपका ये कहना है कि ये हार्डवेयर वैलेट का क्या होगा। देखिए हार्डवेयर वैलेट हमको कुछ फैसिलिटी देता है कि जिसमें कि हम रिकवर कर सकते हैं, और अगर किसी के साथ कुछ इस तरीके की समस्या आ रही है तो ईमेल कर सकते हैं, उसको मैं बता सकता हूँ कि ये ज़्यादा लोग की प्रॉब्लम नहीं है, हज़ार में से किसी एक के साथ इस तरीके की सीन होती है। तो अगर किसी के साथ है तो ईमेल करिए, मैं उसको डिटेल में बता दूँ किस तरीके से उसको सोल्यूशन करना है। नेक्स्ट सवाल है जगत जगत जी का कहना है कि I always follow your advice, और उसके बाद आपका कहना है कुछ कॉइन के बारे में आपने कई सारे नाम लिए हैं। तो देखिए इसमें कॉइन में पी एल सी इस तरीके जो कॉइन है ये ठीक है, लेकिन इसमें समस्या क्या आती है, ये कॉइन एक तरीके से पंप डंप के साथ जुड़े हुए हैं, ग्रुप के साथ जुड़े हुए। दूसरा कमी ये कि एम एल एम के साथ जुड़े हुए, तो इन सब में वो जो ग्रोथ होती है वो इस पर पूरी तरीके से कैप लगा देती है, और उस कैप की ग्रोथ की वजह से हम लोग अनजाने में इस तरीके के कॉइन के साथ स्टिक हो जाते हैं, इमोशनली अटैच हो जाते हैं और फिर नुकसान कर बैठते हैं, क्योंकि ऊपर से सारे लोग सेल करके निकल जाते हैं। तो इस वजह से ऐसे कॉइन के साथ थोड़ा सा दूर रहिए। नेक्स्ट सवाल है संदीप दे का कहना है कि सर मैं दो हज़ार बीस से इक्कीस में बीच में crypto में एंट्री लिया हूँ, ज़्यादातर आपकी सेविंग आप आ, आपका जो भी बैंक है वो सेविंग अकाउंट है, तो क्या आपको करंट अकाउंट की ज़रूरत है, करंट अकाउंट खोलना चाहिए? क्योंकि बहुत सारे लोगों का अकाउंट फ्रीज़ हो रहा है। मतलब आपके साथ तो जो प्रॉब्लम मेरे को दिख रही है उसके साथ कई सारे लोग का अकाउंट फ्रीज़ की प्रॉब्लम आ रही है। उसमें कई बार क्या होता है, जो वेंडर जिसको हम लोग चुन लेते हैं और हमको ज़्यादा से ज़्यादा प्राइस ऑफर कर देता है, वो जो पैसा उसके अकाउंट में आया होता है वो किसी तरीके का स्कैम का होता है, तो उसके जो पैसा उसने भेजा है आपके अकाउंट में उससे लोग ट्रैक हो रहे हैं कि इस क्रिमिनल ने इस अकाउंट में भेजा है, क्या इसका कनेक्शन है, जिसकी वजह से उन ऑडियंस का, उन यूज़र्स का अकाउंट भी फ्रीज़ हो रहा है क्राइम ब्रांच के ज़रिए। तो इसमें अभी हमारी जितनी भी जांच पड़ताल है ये सारी चल रही है, कई सारे लोगों से इसके बारे में रिलेटेड बात हो रही है, क्या ऐसा कंक्लूजन है, इसके लिए कई सारे जो एडवोकेट हैं उनसे भी बात कर रहा हूँ। अगर किसी का भी इसके बारे में कुछ सोल्यूशन है, क्योंकि लोग इस तरीके की सब समस्या में फंस रहे हैं, भले ही सौ में से भी पाँच लोग का नंबर है, मतलब सौ में से एक रेशियो बता रहा हूँ, सौ में से पाँच परसेंट ही लोग हैं, लेकिन लोग लोगों के साथ ये प्रॉब्लम हो रही थी। जो लोग जो लोग भी पी टू पी करें बहुत सावधानी से करें। कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग ऑफर दे रहा हो पी टू पी पे तो उस पर मत जाएँ, और हो सके तो विड्रॉल लिमिट और डिपॉजिट का फ्रीक्वेंसी ये रखें कि जब हमको एकदम से निकालना है तब सोचें, बार बार अपने बैंक अकाउंट को टच मत करें। अगर binance से पड़ा है तो उसको पड़ा रहने दें।
बाकी डिटेल में वीडियो आएगी, इसका सोल्यूशन क्या है। अभी प्रॉब्लम सुन के घबराना नहीं, सोल्यूशन भी देंगे, इस सोल्यूशन पर ही हम काम कर रहे हैं। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है पंकज सिंह का कहना है कि sunday की क्वेश्चन आंसर वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, लगभग सभी डाउट क्लियर हो जाते हैं। बिल्कुल यही मेरा मकसद ही है। आपका क्वेश्चन ये है कि बी टी सी उन्नीस हज़ार बीस हज़ार वाले प्राइस पर ऊपर जाएगा, फिर नीचे कब ऐसा होगा कि अब नहीं आएगा। तो ये देखिए अभी जिस सिचुएशन में तो अभी ऐसा नहीं कह सकते, थोड़ा सा समय बीतने देंगे। और वैसे जो ये लास्ट जो क्वार्टर हमारा होता है इसमें मार्केट कुछ अच्छा परफॉर्म करती है, तो चांसेस हैं अभी अच्छा परफॉर्म करने के। नेक्स्ट सवाल हितेश जी का कहना है कि ब्यूटीफुल वीडियो सर आप बनाते हो और आपका सवाल ये है कि आपको दो हज़ार सत्ताईस तक एक करोड़ रुपए कमाना है और आप अभी चालीस हज़ार रुपये लगाना चाहते हैं। तो देखिए दोस्त, इसमें क्या है कि इतना ईजी नहीं कि एक फिक्स अमाउंट फिक्स कॉइन में लगाया फिक्स रिटर्न के लिए, ऐसा नहीं है। हमें अपनी स्ट्रेटेजी कई बार चेंज करनी पड़ती, कई बार आ, नुकसान उठाना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें। ट्रेडिंग मतलब एक ऑल ओवर पैकेज है जिसमें फ़ायदा नुकसान, टिप्स, हर एक मौका, अपॉर्चुनिटी, नुकसान, बहुत सारी चीज़ें मिलाकर फिर हम लोग ट्रेडिंग करते हैं। तो यहाँ पर मतलब एक ऐसी फिक्स चीज़ें फिक्स चीज़ें बताकर फिक्स अमाउंट लगाकर इतना ईजी नहीं है। तो मतलब सीखना पड़ेगा, धीरे धीरे चीज़ें इम्प्लीमेंट होंगी, धीरे धीरे आप सीखेंगे, नई नई चीज़ें सामने आएंगी, तब फिर हम लोग चीज़ें कंप्लीट कर सकते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या जारिया ने, इनका कहना है कि आने वाले दो तीन सालों में crypto करेंसी का व्यक्तिगत तौर पर कहां पर देखते हो और बेहतर होगा या विलुप्त होने की कगार पर पहुंच जाएगा। तो दोस्त देखिए क्या होता है कि हर कुछ समय में ट्रेंड चेंज होता है। हर कुछ समय में जैसे आप शुरुआत देखिए, हमारी शुरुआत कहाँ से हुई थी, डी डी वन से हुई थी, डी डी टू आया, केबल आया, डिश टी वी आया, यूट्यूब आया, आज कहाँ से हम लोग कहाँ आ गए। तो इस तरीके से चीज़ें बदलती रहती है। तो हम किसी चीज़ के बारे में श्योरिटी से नहीं कह सकते कि ये चीज़ जो आज चल रही है कल इसका ट्रेंड चेंज नहीं होगा, और हर एक चीज़ के लिए हम लोग को तैयार रहना है। बाकी ये है कि बेस कुछ इसी तरीके का होगा, बेस कुछ ब्लॉकचेन का ही होगा। बाकी देखते हैं नेक्स्ट आने वाले समय में क्या हम लोग को देखने को मिलता है। नेक्स्ट सवाल है भागवत ने कहना है कि सर Forsage क्या है, बहुत बहुत चल रहा है, लीगल है इंडिया में, और कुछ भी ऐसा प्लेटफॉर्म लीगल है या इनलीगल, कहाँ से चेक करते हैं, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए कहाँ से चेक करते हैं वो तो इजी नहीं है। बाकी अगर हम बात करें Forsage की, तो Forsage एक M L M based plan है। कई बार हम वीडियो में बता चुके हैं, आज भी बता रहे हैं क्योंकि लोगों को अवेयरनेस पहुँचे। Forsage कुछ समय पहले इथेरियम पर शुरू हुआ, ट्रोन पर शिफ्ट हुआ, बी एन बी पर शिफ्ट हुआ और अभी कुछ नया मेथड चल रहा है। तो इससे दूर रहें वही ज़्यादा अच्छा है इन शॉर्ट में अगर बात करें तो। नेक्स्ट सवाल है अंकुर का कहना है कि भाई जी मेरा दो क्वेश्चन है, प्लीज़ आंसर दीजिए। पहला क्वेश्चन आपका ये है कि ओके एक्स पर टी आर बी कॉइन को टू सिक्सटी फाइव का स्टेकिंग रिवॉर्ड मिल रहा है, तो क्या उसको करना चाहिए? तो देखिए स्टेकिंग रिवॉर्ड कुछ मतलब लॉक अगर है, कहने का मतलब अगर आपका ऐसी स्टेकिंग है जहाँ पर बहुत कम समय का, बहुत ज़्यादा हफ्ते दस दिन बीस दिन का लॉक है इन जैसे कॉइन पर, तो आप वहाँ कर सकते हैं, नहीं तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट मत दिखाइए। बाकी हम अगर अपनी पर्सनली बात की तो हमारा इस समय जो सिचुएशन ये चल रही है, इस समय स्टेकिंग पर कोई लॉक्ड नहीं है, जो भी स्टेकिंग है वो बिल्कुल फ्री है, एनी टाइम हमारा स्टेकिंग फ्री है। तो अभी जो समय चल रहा है, इस समय को देखते हुए अभी स्टेकिंग कोई भी लॉक मत करिए। नेक्स्ट सवाल आपका है कि इस टाइम luna सी बाय करना चाहिए क्या? तो ये बहुत ज़्यादा रिस्की है और अगर आप एक्सपर्ट ट्रेडर हैं तो उसमें एंट्री ले सकते हैं। बाकी समय समय पर उसकी न्यूज़ बहुत ज़्यादा आ रही है, कभी binance की तरफ से, कभी किसी एक्सचेंज की तरफ से, तो उसमें उस सब वजह से पंप और डंप दोनों चीज़ें देखने को मिल रही थी। तो अब बात करते हैं आपके फेवरेट सेगमेंट के बारे में, जिसमें कि आप सभी के जो कमेंट आप लोगों ने पिछले हफ्ते की sunday की वीडियो में कर रखे थे, उन सभी को इस रैंडम कमेंट पिकर से हम लोग फिल्टर करके तीन लकी विनर निकालते हैं। और आज एक खास मौका और है, आज तीन लकी विनर तो निकलेंगे निकलेंगे, साथ ही साथ आपको एक ऐसा रास्ता ही बताऊंगा जिसमें से अगर आप अगर आप इसमें विनर नहीं बनते, इन तीन की लिस्ट में नहीं आते, फिर भी आपके पास चांसेस रहेगा कि आप थर्टी डॉलर के विनर बन सकते हैं। वो कैसे, इस वीडियो में आगे हम बात कर रहे हैं। सबसे पहले तीन लकी विनर निकाल लेते हैं और तीन लकी विनर ये रैंडम कमेंट पिकर की वेबसाइट है और यहाँ पर हमने पिछले sunday की वीडियो की वेबसाइट का लिंक डाल दिया है। और अभी डुप्लीकेट फिल्टर कर लेते हैं कमेंट को और यहाँ पर इनका जो सवाल है इसको हम लोग यहाँ पर जवाब दे देते हैं और गेट जो भी सवाल है वो सारे पिक हो रहे हैं। और अगर आप भी इसमें पार्टिसिपेट लेना चाहते हैं तो कुछ नहीं करना, सिंपल जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें कमेंट करना है और नेक्स्ट sunday की वीडियो में आपका भी कमेंट इसी तरह फिल्टर होगा और हो सकता है अगर आप लकी विनर हुए तो आप विनर भी बन सकते हैं। और अगर crypto से रिलेटेड कोई भी सवाल करना चाहते हो तो इसी वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में उसका भी आ, आंसर मिल सकता है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आपके जो भी सवाल हैं उन सबको पिक करना। तो यहाँ पर स्टार्ट किया हमने, ये जो सवाल है लकी विनर लूसीफर, लूसीफर पहले हमारे विनर हैं और नेक्स्ट विनर पिक करते हैं। नेक्स्ट विनर कौन है? Lucifer first winner, second winner crypto hack हैं, कॉन्ग्रेचुलेशन सेकंड विनर। और थर्ड विनर कौन है इनमें से ये चेक कर लेते हैं। थर्ड विनर है हमारे आ, गौतम कुमार। गौतम कुमार जी का सवाल है, अजय भाई मैंने आपके ईमेल पर मैसेज किया है Gautam Kumar seven U P twenty से, प्लीज़ मुझे चेक करके बताइए कि binance की तरफ से जो ईमेल आया है वो सही है गलत है, इसमें क्या करना चाहिए, प्लीज़ अजय भैया मुझे बताइए। आपका रिप्लाई मैं ऑलरेडी ऑलरेडी दे चुका हूँ। तो आप सभी को जो भी लकी विनर है, आप लोगों को करना ये है कि जो भी आपने कमेंट किया था उन सभी के नीचे अपना यू एस डी टी का B P twenty T R C twenty जो भी आपको अच्छा लगे उसका एड्रेस कॉपी करना है, उसका स्क्रीनशॉट लेना है और ईमेल पर हमको भेज देना है ताकि हम उसको वेरीफाई कर कर आपको नेक्स्ट सैटरडे से पहले पहले आपका जो भी रिवॉर्ड है वो दे दें।
अब यहाँ पर जो नेक्स्ट थर्टी डॉलर का रिवॉर्ड जिसके बारे में हमने बात किया था, और वो इस हफ्ते हम कलेक्ट कर कर लाए, ढूंढ कर लाए हैं और कोशिश करेंगे जब जब ये मुझे मिलेगा मंथ में हो सकेगा तो मतलब दो से तीन बार तो ये इस तरीके की चीज़ें ज़रूर लेकर आऊँ। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जो कि bitbns का एक ट्रेडिंग वो करा रहा है, मतलब ट्रेनिंग करा रहे हैं। ट्रेनिंग होगी फ्यूचर ट्रेड की कि आपको bitbns में फ्यूचर ट्रेड कैसे करना है, उसका पूरा एक सेशन चलेगा जो कि जो लेंगे वो गौरव ढाके जो कि bitbns से खुद फाउंडर हैं, सी ई ओ हैं, वो इस सेशन को इंट्रोड्यूस करेंगे। और मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ होती है जब उन चीज़ का खुद ओनर इन चीज़ को एक्सप्लेन करे, क्योंकि वो जानते हैं उन्होंने कहाँ कहाँ क्या चीज़ें इंप्लीमेंट करा रखी हैं। तो इसमें आपको इनरोल करना है, इनरोल बिल्कुल फ्री है। फ्री इनरोल में आपको उनका जो वेबिनार होगा उसमें ज्वाइन करने का मौका मिलेगा। आपको ईमेल पर सोलह तारीख को उसकी सारी डिटेल आ जाएगी, अट्ठारह तारीख को ये वेबिनार होगा। जो भी टाइमिंग की डिटेल अगर कुछ चेंज भी होती है वो आपको ईमेल में बता दिया जाएगा या मोबाइल नंबर जो आप इनरोल करते समय डालेंगे उस सबको बता दिया जाएगा। तो इस सेमिनार को, इस वेबिनार को देखने पर आपको थर्टी डॉलर रिवॉर्ड मिलेगा। दूसरा ये जो टी शर्ट आप देख रहे हैं इसमें ये मिलेगी और एक सर्टिफिकेट मिलेगा जो कि bitbns की तरफ से होगा। उसमें ये होगा कि आपने फ्यूचर ट्रेड की ट्रेनिंग को कंप्लीट किया है, तो इस तरीके का आपका एक सर्टिफिकेट भी मिलेगा। तो इनरोल करने के लिए कुछ भी नहीं करना है, सिंपल जो नीचे इनरोल का बटन है इसको क्लिक करना है, प्रेस करना है। यहाँ पर अपना जो भी डिटेल है वो सारी डालेंगे, साइन अप करेंगे, आपके ईमेल पर वेरिफिकेशन आ जाएगा और मोबाइल पर भी एस एम एस आ जाएगा। उसके बाद जो भी टाइम शेड्यूल जो कुछ भी होगा वो सारी अपडेट आपको उस पर आती रहेगी और उसके बाद आप आराम से इसमें पार्टिसिपेट ले सकते हैं। थर्टी डॉलर का रिवॉर्ड जो है वो कंपलसरी आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो इसमें अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो इसमें लिमिटेड सीट है जिसमें कि हज़ार हज़ार की लिमिट है। फर्स्ट हज़ार जो आएंगे उनको ये सारे रिवॉर्ड मिलेंगे, उसके बाद जो आएंगे हो सकता है उनको वो रिवॉर्ड ना मिले, कम मिले या कुछ चेंजेस हो सकते हैं। तो आपको जितना जल्दी हो उसमें इसमें पार्टिसिपेट ले लेना है और क्योंकि फ्री है और सीखना भी है, रिवॉर्ड भी मिलेगा, टी शर्ट भी मिलेगा, सर्टिफिकेट भी मिलेगा, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। और इस बार मेरे ख्याल से हम वो चीज़ वो उस जैसी चीज़ ढूंढ कर लाए हैं जो कि सभी के सभी जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो फटाफट से जाके उसमें पार्टिसिपेट लें और अपना रिवॉर्ड क्लेम करें। तो दोस्तों ये थे आप सभी के सवाल। उम्मीद करता हूँ मैंने आप सभी के सवाल के सही सही जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश की है। और आप सभी के पास अब कई सारे मल्टीपल ऑप्शन है रिवॉर्ड पाने के, और हम अगली वीडियो में भी कोशिश करेंगे कि आपको कई सारे एयर ड्रॉप नई नई तरीके के दिलवाने की कोशिश करें, क्योंकि जो हमारा गिव अवे का चांस है वो तीन लोग के लिए है, तीन लोग के बाद वो फेल हो जाता है। तो उसके बाद कुछ और ऐसे ऐसे इंटरेस्टिंग एयर ड्रॉप जिसमें कि मैक्सिमम नंबर ऑफ can जो ऑडियंस है वो पार्टिसिपेट ले सके, तो उसमें आप कर सकते हैं। नेक्स्ट बताऊंगा। बाकी अगर आपको कोई भी सवाल करना है crypto से रिलेटेड तो इसी वीडियो में नीचे कमेंट कीजिए, और जो भी कमेंट करेंगे उसको sunday की जो वीडियो नेक्स्ट आएगी उसमें जवाब देंगे और गिव अवे में पार्टिसिपेट भी करने का मौका उसी से मिल जाएगा। Thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए। वीडियो अगर पसंद आई हो, वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, स्कैमर से बच के रहिए। Thank you so much video देखने के लिए।